Hello everyone, welcome to MS Education TV. Twelfth class के जितने भी स्टूडेंट हैं एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको chemistry के सभी Set-A,B,C,D का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सॉल्यूशन देखने हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने विद आंसर तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले Set A के जो क्वेश्चन इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of tetrahedral voids in the FCC unit cell is, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 8। ए ऑप्शन इसमें क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, isotonic solutions are the solution having same, तो सेम क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for the given cell reaction M G M G two positive C U two positive C U, तो इसमें जो सी यू क्या होगा, ये क्या होगा, कैथोड, तो इसमें यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the order of reaction from given rate constant, तो यहाँ पे रेट कांस्टेंट दिया गया है, इसको देख के आपको जो है रिएक्शन का ऑर्डर बताना है। तो इसका ऑर्डर जो ये कौन सी जो है ऑर्डर की रिएक्शन है, सेकंड ऑर्डर की, तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which property of colloids is not dependent on charge on colloidal particles, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टिंडल इफेक्ट, तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is strongest acid, आपको बताना है स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है इनमें से, तो एक कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, इसका राइट आंसर हो जाएगा एच सी एल ओ फोर, तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following element does not show allotropy, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन, तो इसमें ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which element does not show variable oxidation state, तो इसमें कौन सा जो है यहाँ पे आपको बताना एलिमेंट है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट को शो नहीं करता है, तो इनमें से कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे इसका राइट आंसर है ए एस सी, यानी कि स्कैंडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following oxidation state is most common among the lanthanoid, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस थ्री, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the coordination number in the C O N S three five C O three C L compound, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लस थ्री, यानी कि थ्री, इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है the oxidation number of cobalt in K C O C O four, आपको जो है ऑक्सीडेशन नंबर बताना है कोबाल्ट का, तो क्या हो जाएगा माइनस वन, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a primary alkyl halide would prefer to undergo, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा एस एन टू, तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है molecular formula of ethers is. आपको ईथर्स का मोलिकुलर फार्मूला बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C N H two N plus two O. तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is strongest acid in the following. आपको बताना इनमें स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C S three O H. तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है iodoform test is not given by. Iodoform test जो किसके द्वारा नहीं दिया जाता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री पेंटेनोन। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट, थ्री पेंटेनोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है Hofmann bromide bromide degradation reaction form. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A R N H two. तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which base is present in R N A not in D N A. कौन सा जो बेस है जो आर एन ए में तो होता है लेकिन डी एन ए में नहीं होता, तो कौन सा है, ये है यूरेसिल। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है vitamin responsible for the coagulation of blood is. आपको बताना है कौन सा जो विटामिन है जो ब्लड के कोगुलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो कौन सा विटामिन के। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is Frenkel defect. Frenkel defect क्या है, तो when some cation leaves their normal lattice and occupy interstitial site. ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी इसको जो बुक की हेल्प से देख सकते हैं। Why gas is less soluble in liquids as temperature is raised. आपको बताना है कि टेम्परेचर बढ़ाने के बाद जो गैसेज हैं वो लिक्विड के अंदर लेस जो है वो क्यों है, सोल्यूबल क्यों है। तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन में जो वो शिफ्ट हो जाती हैं, तो जो इक्विलिब्रियम इज शिफ्टेड जो है shifted backward direction and gas less dissolve. जैसे जैसे गर्म करेंगे तो गैसेज जो है वाटर से अलग होती जाएंगी। What is strong electrolyte. Strong electrolyte किसको बोलते हैं, तो ये सॉल्यूशन या solute which completely dissociates in solution, यानी कि जो सॉल्यूशन के अंदर कंप्लीटली जो जो है डिसोसिएट हो जाते हैं उसी को बोलते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। नेक्स्ट है define activation energy. Activation energy क्या होती है, तो minimum amount of energy required to a species undergo a specific reaction, उसी को बोलते हैं activation energy. What is observed when a beam of light passing through a colloidal solution. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। यहाँ पे मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ, S C A double T E R I N G, scattering of light. इसमें बोला गया है कि जब लाइट पास करते हैं किसी कोलोइडल सॉल्यूशन के अंदर से तो क्या हो जाता है, जो लाइट होती है वो बिखर जाती है, तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट। इसको टिंडल इफेक्ट भी बोलते हैं, टिंडल इफेक्ट। नेक्स्ट है what is ambident ambidentate ligands क्या होते हैं, तो a type of ligands which have the ability to bind central atom to the atom of two different elements.
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is carbylamine reaction. आपको बताना कार्बिलियम रिएक्शन क्या होती है, ठीक है। तो ये आप अपनी लैंग्वेज में जो यानी कि थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, आप बुक का सहारा ले सकते हैं। नेक्स्ट है what are the expected products of hydrolysis of lactose. आपको बताना है कौन से जो एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट होते हैं जब हाइड्रोलाइसिस करते हैं किसका, लैक्टोज का। तो इसको बोलते हैं बीटा डी जो है गैलेक्टोज, और दूसरा होता है बीटा डी ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज। तो अगर आप जो है गैलेक्टोज और ग्लूकोज इतना भी कर देते हैं तो भी बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट है ionic solids conduct electricity in Khalistan state. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मोल्टन स्टेट। जो आयनिक सॉलिड्स होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को मोल्टन स्टेट के अंदर क्या करते हैं, कंडक्ट करते हैं। नेक्स्ट है rate of reaction controlled by slowest step called. तो जो रेट ऑफ रिएक्शन को कंट्रोल करते हैं उसमें जो स्लोएस्ट स्टेप होता है उसको क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे डैश है, खालिस्तान है, तो उसको बोलते हैं rate determining, rate determining step, ठीक है। स्पेलिंग यहाँ पे मैंने लिख दी है, आप याद रख सकते हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। नेक्स्ट है the general electronic configuration of transition element is dash. तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है किसकी, ट्रांजिशन एलिमेंट की। तो ये होती है एन एस वन से लेकर टू तक, एन माइनस वन, फिर यहाँ पे डी वन माइनस टेन, ठीक है, सॉरी वन टू टेन, ये माइनस नहीं है, ये क्या है इसका मतलब टू, एन एस वन से लेकर टू तक, N minus one into D one two ten. Next question है dash ion produced from complex compound. ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के अंदर कितने आयन प्रोड्यूस होते हैं, दो, टू। नेक्स्ट है C S three C S two B R plus N A I. जब इनको ऐड करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या बनता है, तो एन ए बी आर तो बाहर निकल जाता है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ये बनेगा C S three C S two I, ठीक है, C S three C S two I blank में लिख देंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे रिएक्शन को कंप्लीट करना है। जब आप इस रिएक्शन को कंप्लीट करेंगे तो इसके अंदर बनेगा यहाँ पे C S two double bond C H two. अलग आपको अलग अलग लिखना है तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एच यहाँ पे एच, फिर डबल बॉन्ड, फिर सी, यहाँ पे एच और इस साइड एच, ठीक है, C H double bond C H two, C S two double bond C H two. Next है dash is the I U P C name of इस कंपाउंड का आपको आई यू पी सी नेम लिखना है, तो आई यू पी सी नेम बनेगा इसका but two enal, but two enal. Next question देखिए थर्टी फोर का, dash is the I U P C name of complex compound. इसका आपको कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का जो आई यू पी सी नेम लिखना है, तो यहाँ पे मैं ऊपर लिख लेता हूँ P O P O T A double S I N, potassium tri oxalate. यहाँ पे देखिए आपको स्पेस नहीं लगाना बिल्कुल भी, एलुमिनेट और थर्ड ब्रैकेट में यहाँ पे क्या लिखना है, तीन, potassium tri oxalate aluminate third.
नेक्स्ट है dash is the deficiency disease of vitamin C. Vitamin C के कारण जो है कौन सी डिजीज होती है आपको बताना है। तो यहाँ पे ब्लैंक के अंदर लिखना है scurvy, S C U R V Y, S C U R V Y. Next देखिए सेट बी के जो क्वेश्चन है इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सेट बी में देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है the percentage of space unoccupied in BCC unit cell. आपको बताना कितना जो स्पेस है अनऑक्यूपाइड रहता है बीसीसी यूनिट सेल के अंदर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा thirty two percent, B option right है। Symbol of cryoscopic constant is, आपको क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट का जो है सिंबल बताना, तो ये होता है के एफ, तो इसमें सी ऑप्शन राइट होगा। Next the SI unit of molar conductivity is, molar conductivity की आपको एसआई यूनिट बतानी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा S M two mole inverse, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है the units of rate constant for first order reaction is, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा time inverse, B option right है। नेक्स्ट है if rate of reaction is independent of the concentration of reactants then reaction is, तो रिएक्शन क्या होगी, तो जीरो ऑर्डर, तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या होगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है विच वन इज कलर्ड, आपको बताना इनमें से कलर कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा T I S two O six three positive, तो इसमें जो सिक्स का पहला ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है which type of isomerism present in, आपको बताना है इनके अंदर जो है कौन सा आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है, तो कौन सा है ये आयोनिक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है in the following complexes which metal has zero oxidation number, कौन सा जो है कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर जीरो ऑक्सीडेशन नंबर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा N I C O four, तो इसमें सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which is strongest ligand, तो इसमें जो आपको बताना है सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लीजेंड कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी एन नेगेटिव, तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है Williamson synthesis is use to prepare, तो विलियम सिंथेसिस किसके लिए, किस चीज़ को बनाने में काम आता है, ईथर, तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है which one is strongest acid, आपको बताना कौन सा स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है, तो इसका राइट आंसर है पी नाइट्रोफिनोल, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या होगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है C two H five O, C two H five plus H I, तो यहाँ पे ए प्लस बी बनता है, तो इसमें आपको बताना है ए कौन है और बी कौन है। जब ये रिएक्शन कंप्लीट करेंगे तो इसमें जो ए बनेगा ये बनेगा C two H five O H और जो बी बनेगा ये बनेगा C two H five I, तो यहाँ पे इसमें ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे रिएक्शन को कंप्लीट करना है, मतलब ये कौन सी रिएक्शन है आपको बताना, तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी रोसनमुंड रिएक्शन, यानी कि रोजनमुंड बोल सकते हैं इसको, रिडक्शन, रोजनमुंड रिडक्शन, तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए पी बनता है जब ये बेंजीन को यहाँ पे जो है एच टू और इथेनॉल डालते हैं तो जो प्रोडक्ट पी बनता है, यानी कि साइड रिएक्शन होती है, तो जो पी है ये आपको बताना क्या है, तो ये बनेगा यहाँ पे ए वाला, जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, aldehydes and ketones can be distinguished by. तो एल्डिहाइड और कीटोन को किस तरीके से डिस्टिंग्विश यानी कि जो है विभेद किया जाता है, तो किस तरीके इसको बोलते हैं टोलेंस रिएजेंट। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा बिल्कुल right. Next reaction of benzene diazonium chloride with ethanol will give. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फिनोल। तो यहाँ पे जब बेंजियम डाइजोनियम क्लोराइड को जो इथेनॉल से अभिक्रिया करवाते हैं तो क्या बनती है फिनोल। तो इसमें जो 16 का डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है vitamin B one is known. Vitamin B one को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं यहाँ पे जो है थिमीन, थियमिन। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which vitamin is soluble in water. कौन सा विटामिन यहाँ पे जो वाटर के अंदर अंदर सोलेबल है, तो ये है विटामिन बी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, यानी कि विटामिन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of semiconductor is obtained when silicon doped in boron. तो किस टाइप का जो है सेमीकंडक्टर मिलता है, तो ये मिलता है पी टाइप, ठीक है, पी टाइप। जब क्या करते हैं सिलिकॉन को बोरोन के अंदर जो है डोप्ड करते हैं। नेक्स्ट है what is molality of pure water. Pure water की मोललिटी कितनी होती है, तो 55.5%, पचपन यानी कि साढ़े पचपन बोल सकते हो आप, 55.5%। नेक्स्ट क्वेश्चन है S two plus S two plus B R two two H B R for the reaction rate what is the order of reaction. आपको 21 के अंदर जो है ऑर्डर का जो है रिएक्शन का जो ऑर्डर बताना, तो ये बनेगा थ्री बाई टू यानी कि तीन बटे दो। नेक्स्ट है smoke is which type of colloid. तो स्मोक जो है किस टाइप का कोलाइड है, तो ये है एरोसोल, एरोसोल आपको याद रखना है। नेक्स्ट है among A S S three, N S three, P S three, B I S three which is strongest reducing agent. आपको बताना इनमें से स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, तो ये है बी आई एस थ्री। यहाँ पे इसका जो राइट आंसर क्या होगा, ये होगा बी आई एच थ्री, लास्ट वाला राइट है। Next what is Z S M five, तो इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो जेड का मतलब होता है यहाँ पे जियोलाइट, ठीक है, और एस का मतलब होता है यहाँ पे सोकोनी, और एम का जो मतलब होता है ये होता है मोबिल, और लास्ट में फाइव, यानी कि जियोलाइट सोकोनी मोबिल फाइव। इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। आगे इसके अगर डिटेल में बात करें कि होता क्या है, तो it has two sets of intersecting channel, one is straight and other is zigzag type and perpendicular to each other. बाकी फुल फॉर्म लिख सकते हैं। In which is dibasic acid, आपको बताने में से डायबेसिक एसिड कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एच थ्री पी ओ थ्री, तो यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा एच थ्री पी ओ थ्री, तो इसमें सेकंड वाला राइट है। How many bases are present in R N A यानी कि डीएनए, डीएनए और आरएनए के अंदर आपको बताना कितने जो है बेसिस प्रेजेंट होते हैं, तो फोर यानी कि चार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ionic solids have dash shape. तो आयनिक सॉलिड की जो है शेप कैसी होती है, ये होती है डेफिनेट। डेफिनेट का मतलब होता है फिक्स, डेफिनेट शेप।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केमिकल रिएक्शन जेड एन से क्या बनता है, Z N two positive plus two electron is the example of process. तो ये किसका जो एग्जाम्पल है, जब इलेक्ट्रॉन निकलते हैं तो इसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन। तो इसमें यहाँ पे जो डैश है, ब्लैंक है, इसमें क्या जाएगा, ऑक्सीडेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in C R two O seven two negative the oxidation number of C R is, आपको सी आर का ऑक्सीडेशन नंबर बताना है तो ऑक्सीडेशन नंबर आएगा प्लस सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash type of isomerism is present in, आपको बताना है इनके अंदर जो है कौन सा आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है। तो यहाँ पे डैश दिया गया है तो इसके अंदर आएगा लिंकेज, ठीक है, लिंकेज आइसोमेरिज्म। यहाँ पे स्पेलिंग मैंने लिख दी है L I N K A G E, linkage I S O M E R I S M, linkage isomerism. Next है highest oxidation state shown by M N is, highest जो ऑक्सीडेशन स्टेट शो की जाती है एम एन की, ये कितनी होती है, प्लस सेवन। नेक्स्ट है among C L negative, O H negative, C O N O two, only dash is ambident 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 ligand. तो आप कौन सा होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एन ओ टू नेगेटिव। तो इसमें जो है लास्ट वाला क्या होगा, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट यहाँ पे रिएक्शन बतानी है, तो रिएक्शन में पहले ए बनेगा फिर बी बनेगा। तो ए क्या होगा और बी क्या होगा, तो यहाँ पे बता देता हूँ, जो ए है जब रिएक्शन करेंगे तो ये बनेगा C S three C N, C S three C N. B की बात करें जब रिएक्शन करेंगे तो ये बनेगा C S three C S two N H two, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको ए टी पी की फुल फॉर्म बतानी है। तो ए टी की फुल फॉर्म, ए टी पी की फुल फॉर्म होती है AD adenosine adenosine triphosphate. Spelling में बताता हूँ, A D E N O S I N E adeno, T का मतलब ट्राई, पी का मतलब phosphate, P H O S P H A T E. Next है among C two H five I, C two H five B R, C two H five F और C two H five C L has minimum boiling boiling point. Boiling point सबसे कम किसका होता है, तो ये होता है सी टू एच फाइव एफ का, सी टू एच फाइव एफ का। तो यहाँ पे मैं लिख, नीचे लिख देता हूँ सी टू एच फाइव एफ, जो इसका क्या हो जाएगा राइट है आंसर। नेक्स्ट देखिए सेट सी की जो क्वेश्चन है इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सेट सी में देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, in a face centred unit cell F C C the number of octahedral voids is, voids तो कितने होंगे, चार। तो इसमें ए ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the value of van't Hoff factor, तो आपको बताना है कि वैल्यू क्या होगी वेंट्स हॉफ फैक्टर की, तो ये होगी फाइव। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। Next standard electrode potential of hydrogen, standard hydrogen electrode is, तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वोट, तो इसमें सी ऑप्शन राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है rate constant for a reaction is rate, आपको बताना है कि the order of reaction is, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा 0.5, तो इसमें जो है बी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है dispersion medium is aerosol colloid is, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा एयर, तो यहाँ पे ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है विच इज मोस्ट बेसिक, तो इसमें आपको बताना मोस्ट बेसिक कौन सा है, तो N H three, C option क्या होगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है Haber's process is use to prepare, Haber's process process जो है किस लिए यूज की जाती है, क्या प्रिपेयर करने के लिए यूज की जाती है, एन एच थ्री, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which element will show highest oxidation number, कौन सा जो एलिमेंट है जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर को शो करता है, तो ये करता है एम एन, तो यहाँ पे बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, which is ambidentate ligand, तो कौन सा होगा, ये होगा सी एन नेगेटिव, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, what is the magnetic moment of S C three positive ion, तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा जीरो बी एम, तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है the oxidation number of C R, आपको इसके अंदर जो है ऑक्सीडेशन नंबर बताना है कि इसमें जो सी आर का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, तो प्लस थ्री, तो इसमें सी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of reaction, तो ये रिएक्शन दे रखी है यहाँ पे, आपको बताना इस रिएक्शन का क्या नाम है, तो इसको बोलते हैं जो है गाटरमैन रिएक्शन, तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा right, Gattermann reaction. What is the which is the highest boiling point, तो हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका है, तो ये है C S three C S two C S two C S two O H, तो इसमें जो ए ऑप्शन है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है which one is bidentate ligand, तो कौन सा होगा ये, ये होगा N S two C S two C S two N S two, तो इसमें सी ए ऑप्शन क्या होगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है what which is least acidic, तो इसमें सबसे कम एसिडिक कौन सा है, तो ये है C two H five O H, तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है C S three C O N S two, जब रिएक्शन करेंगे तो यहाँ पे पी बनेगा, तो पी क्या बनेगा ये आपको बताना, तो ये बनेगा C S three N H two, तो इसमें बी ऑप्शन क्या होगा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है डिसाकाराइड इज, यानी कि डाइसैकेराइड इज, डाइसैकेराइड इज क्या होता है, तो ये बताना है, तो ये है लैक्टोज, तो इसमें सी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है एंजाइम्स आर, तो एंजाइम्स क्या होते हैं प्रोटीन्स, तो इसमें डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है what type of semiconductor formed when S I is doped with P, तो किस टाइप का सेमीकंडक्टर बनेगा, तो ये बनेगा N type semiconductor, N type. Next question है M N O four negative, यहाँ पे रिएक्शन बनेगी तो M N two positive, for the reaction how many faraday is required, तो कितने फैराडे जो है जरूरत पड़ेगी होगी पाँच, यानी कि फाइव, फाइव इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है is it possible that molecularity of reaction can be zero, तो जीरो जो है कभी नहीं होगी, तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, नो। नेक्स्ट यहाँ पे आपको आईयूपीएसी नेम लिखना है Z N two F E C N six, तो इसका देखिए आईयूपीएसी नेम बनेगा, ये बनेगा जिंक जेड I N के जिंक हेक्सा साइनो फेराड, ठीक है, हाई फेराड, और ये क्या बनेगा second, zinc hexa cyano farad और सेकंड, ब्रैकेट में आपको लिखना जरूरी है। नेक्स्ट फेराट, ठीक है, स्पेलिंग आपको ध्यान में रखनी है, ये है ferrat, F E double R E T ferrat. Next है अमंग, आपको बताने इनमें से जो है कौन सा C N two reaction fast show करता है, तो फास्ट की बात की जा रही है तो ये करेगा फर्स्ट वाला, C S three C S two C S two C S two I. Next है which acidic order of primary secondary and tertiary alcohol, तो आपको जो है बताना है, तो देखिए प्राइमरी ब्रैकेट में आप जो है इसके लिख सकते हैं क्या टेन, फिर ये जो इसकी तरफ ग्रेटर देन का साइन आएगा लार्ज, उसके बाद सेकेंडरी के ब्रैकेट में आप बीस लिख सकते हैं, फिर ये उससे थोड़ा छोटा है और टी क्या है थर्टी है लास्ट में, यानी कि आप ये कह सकते हो कि वन डिग्री, ये टू डिग्री और ये थ्री डिग्री, ये जो है बिल्कुल इसका राइट ऑर्डर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है इसका आपको आईयूपीसी नेम लिखना है, तो इसका आईयूपीसी नेम बनेगा टू मिथाइल, ठीक है, टू मिथाइल, आगे बनेगा साइक्लो साइक्लोहेक्सोन, और साइक्लोहेक्सोन को जो लास्ट में आप जो इस तरीके से लिख सकते हैं साइक्लो यानी कि साइक्लो हेक्स वन ओ वन, इस तरीके से लिख सकते हैं। बाकी अगर वहाँ तक आप ऊपर वाला छोड़ देते हैं तो ये बिल्कुल राइट आंसर है, यानी कि टू मिथाइल साइक्लोहेक्सोन। नेक्स्ट है write the name of two vitamin soluble in fat, तो विटामिन जो है कौन कौन से हैं जो फैट के अंदर सोलेबल हैं, तो इसमें दो ही पूछे हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, आप यहाँ पे होते हैं ए डी ई और के, इनमें से आपने कोई भी दो लिखे होंगे ना तो आपका आंसर राइट है, कोई भी दो लिख सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। Packing efficiency in BCC crystal is dash present, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा sixty eight percent present. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, if five gram N A O H dissolved in five hundred M L solution the molality of solution will be, आपको इसकी मोलैलिटी बतानी है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ताकि मुझे पता चले आपने वीडियो को कंप्लीट देखा और आपको कितनी नॉलेज है। जब भी इसको सोल्व करें तो एक बात का आपको जरूर ध्यान रखना, यहाँ पे मोलैलिटी पूछी है, मोलैलिटी, मोलैरिटी नहीं पूछी है, तो इस बात का स्पेशल ध्यान रखेंगे। मोलैलिटी अलग चीज़ होती है, मोलैलिटी अलग, ठीक है। तो मोलैलिटी के अंदर इस जो अकॉर्डिंग इसका आंसर देंगे और इसका आंसर जरूर देंगे कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट है, फिर मैं आपको बताऊंगा किसका आंसर राइट है। नेक्स्ट है dash is the most electronegative element in periodic table, तो कौन सा जो है मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है पीरियोडिक टेबल के अंदर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरीन। स्पेलिंग मैं लिख देता हूँ F L U O R I N E, R I N E, और इसको रिप्रेजेंट करते हैं एफ से। तो इसमें 29 का राइट आंसर क्या होगा, फ्लोरीन। नेक्स्ट है if K is 0.693 divide में T one by two, the order of reaction will be, तो आपको ऑर्डर बताना है, तो ये क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। नेक्स्ट है a catalyst dash the activation energy, तो एक कैटालिस्ट जो है एक्टिवेशन एनर्जी को क्या करता है, तो डिक्रीज कर देता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे डैश में ब्लैंक में क्या आ जाएगा, decrease the activation energy. Next है यहाँ पे 32 का इसके रिएक्शन को कंप्लीट करना है, तो रिएक्शन को कंप्लीट करेंगे तो ये बनेगा C H three C O C H three, C H three C O C H three. Next question है टोलेंस रिएजेंट, तो टोलेंस रिएजेंट क्या होता है, तो अगर एक्चुअल की बात करें तो एक्चुअल जो ही होता है ए जी, फिर यहाँ पे आएगा एन एच थ्री, फिर यहाँ पे बंद, फिर उसके बाद आएगा 2, फिर यहाँ पे देखिए लार्ज ब्रैकेट और लास्ट में आएगा एन ओ थ्री। रियल में एक्चुअल में ये होता है जिसको बोलते हैं टोल जो है टोलेंस रिएजेंट। लेकिन अगर बाई द चांस किसी ने A G N H three two लिख दिया होगा तो उसको भी जहाँ तक पॉसिबिलिटी है उसको राइट मान ले, ठीक है, बाकी ऊपर वाला बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट दोनों ही सही मान सकते हो आप एक तरीके से, ज़्यादा प्रेफरेंस आप जो है ऊपर वाले को देंगे। अमंग आप इन दोनों में बताना है मोर बेसिक, तो ज़्यादा बेसिक कौन सा है, तो ये होगा C two H five two N H, तो इसमें जो पहले वाला क्या है ये मोर बेसिक है, तो फर्स्ट वाला क्या है राइट। नेक्स्ट है in R N A the four bases present the adenine guanine cytosine, और यहाँ पे बताना कि एक और कौन सा आएगा, तो ये आएगा uracil, U R A C I L, तो यहाँ पे जो डैश है इसमें क्या आ जाएगा यूरेसिल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सेट डी के जो क्वेश्चन है इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सेट डी में देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें in a face centred unit cell F C C the number of tetrahedral voids, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा 8, ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है number of Faraday required to reduce 1 mole of M N O four two negative into M N two positive, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 5 फेराडे, तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट है identify the order of reaction from the given rate constant, तो यहाँ पे रेट कांस्टेंट दिया गया है, इसकी यूनिट चेक करके आपको बताना है कौन सी ऑर्डर की जो है रेट, कौन सी ऑर्डर की रिएक्शन है, तो ये है सेकंड, सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट what is the value of Van't Hoff factor the di dilute solution of A L two S O four three, तो आपको जो है आई की वैल्यू बतानी है, तो आई की वैल्यू क्या होगी 5, तो सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है in which bond angle is maximum, किसके अंदर बॉन्ड एंगल ज़्यादा मैक्सिमम होगा, तो ये होगा एच टू ओ के अंदर, वाटर के अंदर, बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है एडजॉर्प्शन इज, तो एडजॉर्प्शन क्या है, तो ये है सरफेस फिनोमिनन, पृष्ठीय परिघटना, तो इसमें ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है number of unpaired electrons in N I two positive are. तो आपको बताना है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो ये होंगे दो। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विच इज स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, आपको बताना स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, तो ये है एच सी एल ओ फोर। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है oxidation number of P T in K two P T C L six, तो आपको ऑक्सीडेशन नंबर बताना है, तो ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा plus four, C option right होगा इसका। नेक्स्ट है विच इज एम्बिडेंट लिजेंट, तो क्या होगा, तो ये होगा एन ओ टू नेगेटिव, तो इसमें ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है in which in the following which has highest boiling point, तो इसमें सबसे हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका है, तो ये है सी एस थ्री आई का, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या है राइट है। नेक्स्ट यहाँ पे रिएक्शन कंप्लीट करनी है, तो यहाँ पे लास्ट में पूछा कि पी क्या बनेगा, पहले ए बनेगा उसके बाद पी बनेगा, तो इसने अकेला पी पूछा है कि जो पी बनेगा लास्ट में जो है क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C S three C S two N H two, तो इसमें बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है what is oxidation number of C R, इसके अंदर ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो ऑक्सीडेशन नंबर जो है कितना आएगा इसका, सी आर का ये आएगा सिक्स, तो इसमें सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है which is the strongest acid, तो स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, ये है F C S two C O O H, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है what is the magnetic moment of N I C L four two negative complex, तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा, तो ये होगा two point eight two B M, तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या है बिल्कुल अपना राइट है, two point eight two B M. Next question देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे आपको रिएक्शन कंप्लीट करनी है, तो इसमें जो लास्ट में प्रोडक्ट बनेगा जो पी बनेगा ये आपको बताना क्या होगा, तो पी की वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगी C two H five N C, तो इसमें सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है राइबोफ्लेविन इज, तो राइबोफ्लेविन कौन सा विटामिन है, तो ये विटामिन बी, तो इसमें ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is not a carbohydrate, आपको बताना इनमें से कौन सा कार्बोहाइड्रेट नहीं है, तो ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और सुक्रोज ये सभी कार्बोहाइड्रेट होते हैं, लेकिन स्टार्च क्या है, ये कार्बोहाइड्रेट नहीं होता, तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा अपना राइट। नेक्स्ट है give one example of ionic solid, आपको आयोनिक सॉलिड का एक एग्जाम्पल लिखना है, तो आप लिख सकते हैं एन ए सी एल यानी कि सोडियम क्लोराइड, या फिर आप लिख सकते हैं के सी एल, कौन सा भी एक लिख सकते हैं, पोटासियम क्लोराइड। नेक्स्ट है write units of specific conductance, तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस की आपको यूनिट बतानी है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, siemens per metre, S I E M E N S, siemens per metre, इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। शॉर्टकट में आप इसको एन बीच में स्लैश स्लैश ये पर का साइन होता है, ऐसा हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। What is effect of temperature on rate of reaction, तो टेम्परेचर का क्या फ़र्क पड़ता है, तो जो टेम्परेचर होता है, ठीक है, ये क्या करता है, यहाँ पे मैं कंप्लीट लिख लेता हूँ एक बार दोबारा से, ठीक है। अगर जो है कोई भी रिएक्शन है उसके ऊपर टेम्परेचर का क्या प्रभाव पड़ता है, तो जब भी टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो जो रिएक्शन होगी यानी कि जो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। देखिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली का साइन लगा रहा हूँ, तो रेट of reaction. जैसे टेम्परेचर को अगर बढ़ाते हैं तो रिएक्शन की जो रेट है वो बढ़ जाती है, यानी कि टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेंगे, बढ़ाएंगे तो रिएक्शन की जो रेट है वो भी बढ़ जाएगी। अगर टेम्परेचर को डिक्रीज करेंगे तो रिएक्शन की जो रेट है वो भी घट जाएगी। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। आपको इसका आईयूपीसी नेम लिखना है कि आईयूपीसी नेम क्या होगा, ठीक है। तो इसका लेंथ ही जो है थोड़ा सा बड़ा आईयूपीसी नेम है, तो यहाँ पे मैं नीचे लिख देता हूँ। सबसे पहले देखिए इसका आएगा टेट्रा अमाइन, टेट्रा अमीन बोल सकते हैं इसको, T E T R A tetra A M I N E tetra amine, C H L R chloro nitro chloro nitro platinum, P L A T I N U M platinum, bracket में लिखेंगे यहाँ पे चार फोर और सल्फेट, ठीक है। ये इसका कंप्लीट आईयूपीसी नेम है, tetra amine, tetra amine chloro chloro nitro platinum four sulphate. Next है which chemical equation for Wurtz reaction. तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन की आपको केमिकल जो है इक्वेशन बतानी है। वैसे अगर एग्जांपल की बात करें तो एग्जांपल अगर आप इस तरीके से लिखते हैं सकते हैं C S three B R plus में टू एन ए प्लस में B R C S three, ठीक है। बीच वाले जो है ये आपस में जो है कंबाइन हो जाते हैं, तो यहाँ पे बनेगा C S three C S three plus में टू एन ए, ठीक है। ये तो इसका एग्जाम्पल है, लेकिन इसकी ओरिजिनल अगर बात करें तो इसकी ओरिजिनल केमिकल इक्वेशन क्या बनेगी, तो वो देखिए, तो ये बनेगी आर, आर का मतलब यहाँ पे कोई भी ग्रुप हो सकता है, तो आर एक्स प्लस में टू एन ए प्लस में एक्स आर. जब इसकी रिएक्शन करवाएंगे तो यहाँ पे बीच बीच वाले आपस में कंबाइन हो जाएंगे, तो यहाँ पे बनेगा आर आर प्लस में टू एन ए एक्स, ठीक है। यहाँ पे जो बीच में आपको एरो दे रखा है, यहाँ पे आएगा ड्राई ईथर, इसके अंदर आप लिखेंगे ड्राई ईथर, ठीक है, ड्राई ईथर। नेक्स्ट है what happen when formal जो है formaldehyde reacts with concentration K O H, क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसमें जो है क्या निकलेगा, तो इसके अंदर निकलेगा methanol, M E T H A N O, methanol plus में और क्या निकलेगा, तो एंड लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, methanol and potassium, P O T A double S I M, potassium formate, ठीक है। जब भी रिएक्शन करेंगे तो ये दोनों चीज़ निकलेगी, methanol and potassium formate. Next question है what is what is denatured alcohol. Denatured alcohol क्या होता है, तो ये क्या होता है, addition of poisonous substance like methyl alcohol, aceto acetone और पिराडिन इन अल्कोहल, यानी कि पॉइजन का जो पॉइजन सब्सटेंस होते हैं उनको ऐड करना किसके अंदर, अल्कोहल के अंदर। Next write the name of two vitamin which soluble in fat. Fat के अंदर सोलेबल विटामिन के नाम लिखने हैं दो के, तो यहाँ पे मैं आपको दो तीन बता देता हूँ, आप कौन से भी दो लिख सकते हैं, जैसे कि ए, डी, ई और के। इनमें दो ही पूछे आपसे, कोई भी दो इनमें से लिख सकते हैं, वो सारे राइट हो जाएंगे आपके इनमें से।
नेक्स्ट है dash solids are electrical conductor malleable and ductile. तो कौन से जो सॉलिड होते हैं वो आपको बताना है कि जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टर भी होते हैं, मेलेबल भी होते हैं, डक्टाइल भी होते हैं, तो इनको बोलते हैं metallic solid, M E T A double L I C, metallic solids. Next है molal elevation constant is known as. तो जो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट होता है उसको किस नाम से जानते हैं, तो इसको बोलते हैं E B U double L I O S C O P I C, यानी कि इबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोलते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं एलुबियोस्कोपिक कांस्टेंट। नेक्स्ट है in S F six hybridization of sulphur is, आपको हाइब्रिडाइजेशन की जो है एस एफ सिक्स के अंदर जो है सल्फर की हाइब्रिडाइजेशन लिखनी है, तो ये हो जाएगी S P three D two, इसका क्या होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है रिएक्शन, रिएक्शन के अंदर ई ए इज, तो ई ए क्या है, तो ये हो जाएगा activation energy, A C T I V A T I O N, activation energy, ठीक है। क्वेश्चन के आगे आंसर आपको याद रखना है कि ये जो आंसर है कौन से क्वेश्चन का है, तो मैं क्वेश्चन नंबर जरूर बोल रहा हूँ। नेक्स्ट है among cheese cloud smoke dash is gel, तो इनके अंदर जेल कौन सा है, तो ये जेल हो जाएगी cheese, C H double E S E, तो चीज इसका क्या होगा राइट आंसर। नेक्स्ट इसका आईयूपीसी नेम लिखना थर्टी टू का, तो इसका आईयूपीसी नेम बनेगा two P H E N Y L, phenyl ethanol, ठीक है, E T H A N O L, यानी कि टू फिनाइल इथेनॉल, इसका राइट आईयूपीसी नेम है। Next dash type of isomerism present is, इनके अंदर कौन सा जो आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है, तो यहाँ पे मैं नीचे लिख देता हूँ functional isomerism, F U N C T I O N A L, functional I I S O M E R I S M, functional isomerism क्या हो जाएगा इनके अंदर प्रेजेंट। नेक्स्ट है primary secondary and tertiary amines differentiated by, तो इनको जो है किसके द्वारा डिफ्रेंशिएट किया जाता है, अलग किया जाता है, तो इसको बोलते हैं हिंसबर्ग, एच आई एन, यहाँ पे मैं दोबारा लिख देता हूँ, H I N S B E R G, Hinsberg method, Hinsberg method या मेथड की जगह आप लिख सकते हैं टेस्ट, ठीक है। इनको जो है किस तरीके से डिफ्रेंशिएट किया जाता है, हिंसबर्ग मेथड या टेस्ट के द्वारा। नेक्स्ट है the disease caused by deficiency of vitamin D, vitamin D की कमी से जो है कौन से जो है डेफिशिएंसी यानी कि कौन सा रोग होता है, तो ये होता है ricket, R I C K E T S, rickets, इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, एक क्वेश्चन का आंसर मैंने आपसे पूछा है, उसका आंसर जरूर आप कमेंट सेक्शन में देंगे ताकि मुझे पता चले आपने वीडियो को ध्यान से देखा और आपको कितनी नॉलेज है। फिर मैं आपको कमेंट सेक्शन में बताऊंगा आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.